नमस्कार दोस्तों, NIOS के कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आप जानते हैं कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोग्राम है। आज हम प्रैक्टिकल को लेकर के ख़ास तौर से चर्चा करेंगे। इस प्रोग्राम में मैं आपके साथ doctor P K Chauhan, programme coordinator NIOS से, और मेरे साथ हैं डॉक्टर निधि गर्ग। मैं डॉक्टर निधि गर्ग का स्वागत करता हूं स्टूडियो में। आपका बहुत बहुत स्वागत है निधि जी।
धन्यवाद।
डॉक्टर निधि गर्ग, आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, साथ में फिजिशियन हैं। इस प्रोग्राम से संबंधित जो जानकारी है, ख़ासतौर से जन्म दर, शिशु मृत्यु दर और इससे संबंधित जो जानकारी है, जो कम्युनिटी हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम के जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनको जो जाननी चाहिए और समझनी चाहिए, उससे संबंधित बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही हम आपको बताएंगे कि क्यों आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्यों डाटा आप इसका कलेक्ट करते हैं और यहाँ तक कि सरकारी विभागों के लिए ये डाटा जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। हमारी सरकार इस डाटा के आधार पर हमारे देश की खुशहाली और स्वास्थ्य के बारे में अपना रिपोर्ट रखती हैं। तो आज हम इस पर बातचीत करने जा रहे हैं। तो आइए हम शुरुआत करते हैं। और मैं आपसे इससे पहले आपको बता दूं कि आप अब तक थ्योरी का पार्ट वन यानी आधारभूत जीव विज्ञान जो आपका ये कार्यक्रम है, जिसमें आपने बेसिकली जो साइंस से संबंधित चीज़ें हैं, आपकी एनाटॉमी फिजियोलॉजी है, आपकी इम्यूनिटी है बॉडी की, और रोगों से संबंधित जो बीमारियां होती हैं उनको घरेलू उपचार उनका कैसे किया जाए, योग से संबंधित और भी कई इस तरह की चीज़ें हैं जो स्वास्थ्य को ठीक रखने के लिए जानकारी आपको इसमें दी गई है। और यहाँ तक कि न्यूट्रिशन के बारे में, यानी आपका आहार पोषण कैसा हो और संतुलित आहार कैसा हो, ऐसी जानकारी इसमें दी गई है। तो ये आप पढ़ चुके हैं थ्योरी में ऑलरेडी। और सेकंड जो पार्ट है इसका, मातृत्व और शिशु स्वास्थ्य देखभाल, ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट कार्यक्रम है। प्रैक्टिकल पे जो हम बातचीत करने जा रहे हैं आज, तो वो इसी से संबंधित प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की बात होगी। और जो थर्ड प्रोग्राम है इसका, यानी थर्ड सब्जेक्ट हम कह सकते हैं, जो आपका रोगों व आपातकालीन स्थितियों में निवारण एवं प्रबंधन, तो इसकी थ्योरी जो है वो आप पढ़ चुके हैं अब तक। साथ में आपने प्रैक्टिकल का जो पार्ट वन है, जो आपका बेसिक लाइफ साइंसेज यानी कि आधारभूत जीव विज्ञान से संबंधित, इसका प्रैक्टिकल पार्ट आप अब तक पढ़ चुके हैं। आज हम खासतौर से आपके इस प्रैक्टिकल मैनुअल में जो आपका सेकंड पार्ट है, इस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। और इस पार्ट में सबसे पहले हमने लिया है कि जन्म दर, शिशु मृत्यु दर और मातृत्व से संबंधित जो अनुपात है उसका परिकलन जो आपको आना चाहिए। तो डॉक्टर निधि जी हैं मेरे साथ में। मैं डॉक्टर निधि जी को अनुरोध करता हूं कि इसके बारे में चर्चा शुरू करें।
धन्यवाद सर।
प्रिय शिक्षार्थियों, आज हम जैसे डॉक्टर चौहान ने बताया है कि जन्म दर, शिशु मृत्यु दर और मातृ मृत्यु अनुपात के बारे में जानेंगे। तो आपने क्या कभी सोचा है कि सरकार हमारे स्वास्थ्य की जो योजनाएँ बनाती हैं या जो हमारी तरक्की के लिए योजनाएँ बनाती हैं तो वो किस तरह से बनाती है या किस तरह से हमारे लिए नीतियाँ जो हैं वो तय करती है? तो उन सब का आधार ये जन्म दर, शिशु मृत्यु दर, इन सब के ऊपर आधारित होता है, जिनके लिए सरकार आंकड़े इकट्ठे करती है। और वह आंकड़े किस तरह से आते हैं, आइए उसके बारे में अब हम जानते हैं। जनगणना, किसी भी देश, नगर या विशेष ग्राम की जनसंख्या का पता जनगणना द्वारा लगाया जाता है तथा यह प्रति 10 वर्ष में एक बार की जाती है। अभी हम जो आंकड़ों की बात आपसे कर रहे थे कि कोई भी सरकार किसी भी राष्ट्र में, देश में या किसी नगर विशेष ग्राम में कोई भी योजना लागू करती है या वहाँ की तरक्की, वहाँ पे स्वास्थ्य कैसा है, क्या-क्या सुविधाएँ उन्हें देनी है, तो वह उसके लिए जनगणना कराती है, जिसके द्वारा अनुमान लगाया जाता है कि वहाँ पर किन-किन चीज़ों का आ, हमें दे, सुविधाएँ देनी है। यह आमतौर पर राष्ट्रीय सरकार द्वारा आयोजित की जाती है और इसमें देश के हर व्यक्ति को गिनने का प्रयास किया जाता है। यह ऐसा नहीं है कि जनगणना कोई भी अपने स्तर पर करा सकता है, यह किसी देश की, किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय सरकार द्वारा ही किया जाता है और इसमें देश के हर व्यक्ति का, वो किसी भी कोने में हो, उसको गिनने का प्रयास किया जाता है। देश के विभिन्न नगरों तथा ग्रामों में सर्वत्र प्रत्येक व्यक्ति के जन्म मरण का नगरपालिका, ग्राम पंचायत तथा अन्य निकायों द्वारा लेखा रखा जाता है। जनगणना का इस्तेमाल जन्म दर, मृत्यु दर और प्रजनन क्षमता के बारे में जानकारी के प्रत्यक्ष स्रोत के रूप में भी किया जाता है। और जनगणना में लोगों की गिनती के अलावा भी काफ़ी कुछ होता है, आइए जानें वो क्या है। इसमें परिवारों या घरों के बारे में जानकारी इकट्ठा करने के साथ-साथ व्यक्तिगत विशेषताओं जैसे उम्र, लिंग, धर्म, भाषा, प्रवास, जैसे कि कई लोग होते हैं अपना स्थान छोड़कर कहीं और चले जाते हैं, तो जन्म स्थान उनका कुछ होता है और उनका रहने का स्थान कुछ और होता है, तो वह सब भी हमें इस जनगणना के माध्यम से पता चलता है। वैवाहिक स्थिति, साक्षरता, रोजगार, आर्थिक स्थिति, व्यवसाय और भौगोलिक भौगोलिक अवस्थिति में संबंधित जानकारी भी इकट्ठा की जाती है, जो आगे किसी राष्ट्र को समृद्ध करने के लिए योजना बनाने के काम आती है। तो इसलिए जनगणना में सिर्फ एक लोगों की गिनती ही हम नहीं करते हैं, इसके अलावा हम और बहुत सारी जानकारी इकट्ठे करते हैं कि जैसे किस उम्र के कितने लोग हैं, उनका लिंग क्या है, मेल कितने हैं, फीमेल कितने हैं, धर्म क्या है, भाषा क्या है, प्रवास कि कितने लोगों ने अपना घर छोड़ा, कितने लोग दूसरी जगह जाके बस गए हैं, रोज़गार की स्थिति क्या है, लोगों की आर्थिक स्थिति क्या है, साक्षरता दर कितनी है, कितने लोग रोज़गार हैं, कितने लोग बेरोज़गार हैं। तो ये सब जो हम स्थितियाँ या जो आंकड़े हमें सब मिलते हैं ये जनगणना के द्वारा ही हमें प्राप्त होते हैं। तो इसलिए जनगणना का अपने आप में बहुत एक महत्व है।
यानी हम कह सकते हैं कि ये जनगणना का बहुत बड़ा एक महत्व है, जिसके आधार पर न केवल हम जनगणना करते हैं, केवल ये संख्या हम निर्धारित करते हैं किसी राष्ट्र की या देश की, इसमें हम ये भी पता लगाते हैं कि उस व्यक्ति का धर्म क्या है, उस व्यक्ति का रहन सहन कैसा है, उसके पास घर कैसा है, घर है तो कितना बड़ा है, उसके पास कौन कौन सी सुविधाएँ हैं, स्वास्थ्य के स्तर पर उस पर क्या असर पड़ रहा है। तो ये सारी जानकारी जो है वो इस देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती हैं और किसी भी राष्ट्र के तरक्की के लिए, उसके विकास के लिए ये बहुत आवश्यक है। तो जो निधि जी बता रही हैं, इसीलिए मैं ये आपको बताना चाहूँगा कि आपको ये सारी चीज़ें जान कर के बड़ा आश्चर्य भी लगेगा कि किसी देश की सरकार ये तय कर पाती है कि हमारे देश में किस तरह की प्रगति है, किस तरह का विकास हो रहा है, कितने प्रतिशत लोग स्वस्थ हैं, कितने प्रतिशत लोगों की जो कम ही अवस्था में मृत्यु हो जाती है, कितने लोगों की वृद्ध अवस्था में मृत्यु हो रही है, तो कितने बच्चों की मृत्यु और उसकी दर क्या है। तो ये सारी जानकारी इसमें हम शेयर कर रहे हैं आपके साथ। जी।
हाँ जी, आगे हम जानते हैं जन्म दर किसे कहते हैं, क्योंकि ये भी हमें जानने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर किसी जगह की जन्म दर बहुत ज़्यादा है और उसके हिसाब से वहाँ के संसाधन इतने नहीं हैं तो ये जनसंख्या विस्फोट के रूप में हमें सामने को देखने को मिल सकता है। तो इसलिए सबसे पहले आइए जानते हैं कि जन्म दर किसे कहते हैं। जन्म दर, जिसे हम इंग्लिश में बर्थ रेट बोलते हैं, तो यह एक कैलेंडर वर्ष में अनुमानित मध्य वर्ष की जनसंख्या के प्रति हज़ार शिशुओं के जन्म की संख्या को जन्म दर कहते हैं। अर्थात एक निश्चित वर्ष में कोई भी हम एक अगर वर्ष लें, सीजन ईयर लें, तो उसका जो अनुमानित मध्य वर्ष है, जैसे 30 जून हम मध्य वर्ष मान के चलें तो 30 मध्य 30 जून के आसपास जो वहाँ की जनसंख्या होगी उसमें प्रति हज़ार शिशुओं के कित, मतलब प्रति हज़ार लोगों में कितने शिशु जन्म ले रहे हैं, उस दर को हम जन्म दर कहते हैं। या सरल शब्दों में हम आ, कह सकते हैं कि जन्म दर किसी खास जनसंख्या में प्रति एक हज़ार की जनसंख्या के पीछे जीवित उत्पन्न हुए बच्चों की संख्या होती है। यहाँ पे ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जन्म दर हम जीवित उत्पन्न हुए बच्चों की संख्या को ले रहे हैं, ना कि उसमें जीवित और मृत जितने बच्चे उत्पन्न हुए हैं उनकी संख्या को ले रहे हैं। तो जन्म दर किसी खास जनसंख्या में प्रति एक हज़ार की जनसंख्या के पीछे जीवित उत्पन्न हुए बच्चों की संख्या होती है। और वर्ष 2010 के आंकड़ों के अनुसार भारत में जन्म दर कुल 22.1 प्रतिशत है और इसमें ग्रामीण क्षेत्रों में 23.7 प्रतिशत और नगरीय क्षेत्रों में 18 प्रतिशत है। तो आइए देखें अब जन्म दर गणना कैसे करते हैं। जैसे हमने बताया कि एक वर्ष में ये एक हज़ार बच्चों के जनसंख्या के पीछे जन्म लेने वाले, जीवित जन्म लेने वाले बच्चों की संख्या होती है। तो हम जन्म दर को लेते हैं कि एक वर्ष में कितने बच्चों ने जन्म लिया उनकी संख्या, उसको हम भाग करते हैं उस वर्ष के मध्य में उस आबादी की कुल जनसंख्या से और उसको हम एक हज़ार से गुना कर देते हैं, तो ये हमारी जन्म दर आ जाती है।
यानी कि जो हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं, यदि अपना अपना कैलकुलेट करना चाहें तो इस फॉर्मूले के माध्यम से आप जन्म दर निकाल सकते हैं।
हाँ, अपने क्षेत्र की आप देख सकते हैं कि आपके अपने क्षेत्र की जन्म दर कितनी आती है और आप उसके हिसाब से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके क्षेत्र को किन किन चीज़ों की या सुविधाओं की ज़रूरत है और वो किस हिसाब से आपके क्षेत्र में हैं। आइए आगे अब जानते हैं कि शिशु मृत्यु दर किसे कहते हैं, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या है। शिशु मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर प्रति 1000 जीवित जन्मे शिशुओं में से एक वर्ष या इससे कम उम्र में मर गए शिशुओं की संख्या है। अर्थात कि 1000 जीवित जो बच्चे हैं उनमें से कितने बच्चे एक वर्ष या इससे कम उम्र की आयु में मर गए, जीवित नहीं हैं, उन बच्चों की संख्या जो है वो शिशु मृत्यु दर कहलाती है। तो इन्फेंट हम एक साल तक के बच्चे को लेते हैं, इसलिए एक वर्ष या इससे कम उम्र के बच्चे जो किसी भी कारणवश उनकी मृत्यु हो गई है तो उसको हम शिशु मृत्यु दर में लेते हैं। और वर्तमान में सबसे आम कारण शिशु मृत्यु दर का निमोनिया है। शिशु मृत्यु दर को समुदाय में स्वास्थ्य की स्थिति के एक महत्वपूर्ण संकेतक के रूप में माना जाता है। यदि किसी एक समुदाय में शिशु मृत्यु दर बहुत अधिक है तो इसका अर्थ यह है कि वहाँ की स्वास्थ्य स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, वहाँ पर जो स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं वो बहुत अच्छी नहीं है, या फिर लोगों को वो पूरी योजनाएँ जो सरकार चला रही है उनका ज्ञान नहीं है, या उनको किसी भी रूप में वो प्राप्त नहीं हो पा रही है। तो इसलिए शिशु मृत्यु दर का अपने आप में एक सांकेतिक जो है बहुत ज़्यादा महत्व है।
देखिए, देश के किसी भी भाग में आप ये कह सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि कहीं भी जो जन्म दर है वो समान होगी और मृत्यु दर वो भी समान होगी, ऐसा नहीं है। हो सकता है कि राजस्थान का हमारा राज्य है, वहाँ पर जो भौगोलिक स्थितियाँ हैं, जो स्वास्थ्य की सुविधाएँ उपलब्ध हैं, जो लोगों की एक निश्चित डिस्टेंस पर उनकी स्वास्थ्य की सुविधाएँ हैं और अपने घर से लगभग काफ़ी मतलब उनको चलना पड़ता है, रास्ते में कोई आपातकालीन स्थिति हो जाती है। तो ऐसी स्थितियों को यदि ध्यान में रखें या बिहार की स्थिति को देखें, जहाँ कहीं बाढ़ आ गई अचानक और बाढ़ पीड़ित जो क्षेत्र हैं वो स्वास्थ्य की सुविधाओं से, पीएचसी से, एफआरयू से काफ़ी दूर हो गए, या कहीं पुणे में, महाराष्ट्र में, जहाँ पर कि पर्वत जैसी स्थिति है, कहीं पर मतलब किसी घाटी में, किसी पर्वत पर, किसी छोटे से पर्वत पर लोग रह रहे हैं, वहाँ से शहर तक पहुँचने में उनको काफ़ी समस्याएँ होती हैं और वो स्वास्थ्य सुविधाएँ जो उनको जल्दी से मिलनी चाहिए वो बुनियादी सुविधाएँ उनको नहीं मिल पाती। तो इन जगहों पर जो मृत्यु दर है वो निश्चित रूप से ज़्यादा हो सकती है। जहाँ पर स्वास्थ्य सुविधाएँ आसानी से उपलब्ध हैं, चाहे वो भले ही नगरों में हैं, चाहे वो ग्रामीण क्षेत्रों में, हमारे यहाँ देश में बहुत सारे ऐसे ग्राम हैं, बड़े खुशहाल ग्राम भी हैं, जिन ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत अच्छी सुविधाएँ सरकार की जो है वो उपलब्ध हैं, जहाँ पी एच सीज भी अवेलेबल हैं और अन्य सुविधाएँ, प्राइवेट क्लिनिक्स भी उपलब्ध हैं। तो लोगों के लिए स्वास्थ्य सुविधाएँ चाहिए, जिस तरह की सुविधाएँ होंगी, जिस तरह की जो हमारे एफर्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा हमें न करने पड़े, आसानी से यदि हमें अवेलेबल हो रही हैं तो निश्चित रूप से वहाँ जन्म दर ज़्यादा होगी और मृत्यु दर कम होगी। जी, मैं ठीक कह रहा हूँ, मुझे लगता है निधि जी।
हाँ जी सर, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप।
जी।
आइए अब जानते हैं कि शिशु मृत्यु दर की हम गणना कैसे करते हैं। शिशु मृत्यु दर जैसा हमने बताया कि आपको एक निश्चित वर्ष में एक वर्ष या उससे कम की आयु के शिशुओं की मृत्यु की संख्या होती है, तो हम उसको ऊपर ले लेते हैं कि एक निश्चित वर्ष में एक वर्ष या एक वर्ष से कम आयु के शिशुओं की मृत्यु की संख्या, उसको हम उसी वर्ष में जीवित शिशुओं की संख्या से भाग दे देते हैं और हज़ार से गुना कर देते हैं, तो हमारी शिशु मृत्यु दर आ जाती है कि किसी क्षेत्र में वहाँ पे कितनी शिशु मृत्यु दर है। आइए अब जानते हैं मातृ मृत्यु अनुपात, मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो किसे कहते हैं। गर्भावस्था, प्रसव के दौरान या प्रसव के पश्चात 42 दिन के भीतर गर्भावस्था के कारणों से होने वाली 15 से उनचास वर्ष की महिला की मृत्यु को मातृ मृत्यु कहते हैं, चाहे गर्भावस्था की अवधि या मृत्यु का कारण कोई भी हो। और एक लाख जीवित जन्म पर होने वाली मातृ मृत्यु की संख्या को हम मातृ मृत्यु अनुपात कहते हैं। जो हम मातृ मृत्यु की बात करते हैं तो गर्भावस्था है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि गर्भावस्था जो होती है हम वैसे अमूमन बहुत सामान्य तौर पर चल रही होती है, लेकिन कई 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 बार जटिलताएँ उसमें आ जाती हैं। किसी महिला का ब्लड प्रेशर बढ़ गया या फिर उनका वज़न बहुत अधिक बढ़ गया है, या प्रसव से पहले ही खून जाने की शिकायत है, या दौरे पड़ रहे हैं, या थायराइड की कोई प्रॉब्लम है। कई बार जटिलताएँ इतनी ज़्यादा हो जाती हैं कि गर्भावस्था में हम बच्चे को नहीं बचा पाते हैं, या फिर माँ की जो है किसी कॉम्प्लिकेशन से मृत्यु हो जाती है। तो गर्भावस्था या प्रसव के दौरान लेबर के टाइम पे जब शिशु का जन्म हो रहा है उस दौरान या प्रसव के बाद भी अगर किसी महिला का प्रसव ठीक ठाक हो गया है, लेकिन उसके बाद यदि किसी महिला की 42 दिन के भीतर मृत्यु हो जाती है और उसकी उम्र 15 से उनचास वर्ष की है तो उसको हम मातृ मृत्यु कहते हैं, चाहे उसमें गर्भावस्था की अवधि या मृत्यु का कारण कोई भी हो। अगर मान लीजिए कि गर्भावस्था जो है आपकी तीन महीने की ही है या छः महीने की है, फुल टर्म नहीं है या फुल टर्म भी है, तो भी वो आपकी मातृ मृत्यु अनुपात में ही आएगी। और जो मातृ मृत्यु अनुपात है उसको हम एक लाख जीवित जन्म होने पर जो माता की मृत्यु है उसको हम लेते हैं। आ, देखते हैं कि मातृ मृत्यु अनुपात की हम गणना कैसे करते हैं। मातृ मृत्यु दर, जैसे हमने बताया कि गर्भावस्था में जटिलता या प्रसूति के दौरान या प्रसूति से 42 दिनों के भीतर मातृ मृत्यु की संख्या, उसको हम समान अवधि में जीवित जन्मों की संख्या, जो जीवित जन्म हुए हैं उनकी संख्या से भाग दे देते हैं और एक लाख से हम गुना करने पर मातृ मृत्यु अनुपात को निकाल लेते हैं। तो जैसा अभी हम सर बता रहे थे कि जो ये जन्म दर है, शिशु मृत्यु दर है, इसका अपने आप में एक बहुत बड़ा महत्व है। तो आइए हम एक बार फिर से इस पे नज़र डाल लेते हैं कि जब हम सरकार हमें बोलती है कि किसी भी घर में या कहीं पे भी आपका जन्म या किसी की मृत्यु होती है तो उसका पंजीकरण कराना बहुत आवश्यक है, तो ऐसा हम क्यों बोलते हैं?
अभी सभी जगह मेरे ख्याल से पंजीकरण अनिवार्य कर दिया है और ये काफ़ी समय से हालाँकि अनिवार्य रूप में था, लेकिन लोग इसको अनिवार्य रूप से लेते नहीं थे, तो जानकारी हो नहीं पाती थी। अब डाटाबेस कर दिया है, कोई भी आप यदि जन्म का प्रमाण पत्र देना कहीं चाहते हैं तो अब आपका जो म्यूनसिपैलिटी है, नगर पालिका है, ग्राम पंचायत है या जहाँ भी आपका संबंधित दफ्तर है, ऑफिस, वहाँ आपको जाकर के पंजीकरण वहाँ कराना पड़ेगा। उस पंजीकरण के आधार पर ही जो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा उसको बर्थ सर्टिफिकेट के रूप में मान्य किया गया है। हमारे देश में आज किसी भी स्कूल में यदि आप एडमिशन कराना चाहते हैं और आप जाना चाहते हैं कि मतलब हमारे बच्चे का ये एडमिशन हो जाए, तो सबसे पहले स्कूल जो कहता है कि हमें जो आपका नगर पालिका का या आपका ग्राम पंचायत का जो भी जन्म का बर्थ सर्टिफिकेट है वो हमें दीजिए।
बर्थ सर्टिफिकेट। हम्म।
तो ये बर्थ सर्टिफिकेट जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट किया गया और आज की डेट में मुझे लगता है कि ज़्यादातर लेखा जोखा हमारे पास में इन संबंधित जो दफ्तर हैं, ऑफिसेज हैं, इनमें रखा जाता है। और ये सारा वैसे कायदे में तो जो हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं इनकी ड्यूटीज़ में ये सारी चीज़ें आती हैं और सरकार जो है आशाओं को लगा करके हर राज्य में ये सारा काम करा रही है। आशाओं की ड्यूटी है, जो भी कोई भी इस तरह का जन्म होता है, वो सारी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके वो वहाँ पर प्रोवाइड करे। और पेरेंट्स की भी ये ज़िम्मेदारी है कि वो भी अपने बच्चे का जो जन्म का समय है, वो समय और दिन पूरा प्रॉपर पंजीकरण कराएँ और वहाँ से फिर सर्टिफिकेट लें। उसके आधार पर ही कोई सरकारी कार्रवाई आगे होती है।
हाँ जी, तो क्योंकि ये हमारे सामाजिक एवं आर्थिक विकास के लिए अनिवार्य है कि किसी भी आ, का जन्म या मृत्यु हो उसका पंजीकरण अवश्य हो, ताकि हम उसका सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए उपयोग कर सकते हैं।
जी।
और जो हमारे द्वारा जन्म मृत्यु पंजीकरण से प्राप्त सूचनाएँ होती हैं वो हमारी योजनाओं के नीति निर्धारण में सहायक होती हैं।
अभी मेरे ख्याल से हेल्थ वर्कर्स को ये बताना भी बहुत ज़रूरी होगा कि आप सोच रहे होंगे कि सरकार इस संदर्भ में स्वास्थ्य से ही संबंधित जानकारी की बात क्यों नहीं करती, केवल विकास की बात कैसे करती है। तो हम आपको बता दें कि किसी भी देश की जो जनसंख्या है, जनसंख्या जितनी ज़्यादा होगी उतनी खुशहाली कम होगी। जनसंख्या का मतलब है कि एक जो लिमिट है लोगों की, वो एक रहनी चाहिए। बहुत ज़्यादा यदि जनसंख्या होगी तो मूलभूत सुविधाएँ जो आपको मिलनी चाहिए, चाहे वो सरकार से मिलें, चाहे हमारे देश की जो भी आप प्रकृति से मिले, जो भी सोर्सेज हैं, तो इससे आपको वो सुविधाएँ यदि नहीं मिल रही हैं, कमी हो रही है, तो वो निश्चित रूप से जनसंख्या वृद्धि ही है।
प्रकृति से मिले
और हमारे देश में इस समय वाकई जो जनसंख्या का जो एक बड़ा समस्या मतलब हो रही है और इसको लेकर के सरकार भी विचार कर रही है, हमें भी इस बारे में विचार करना चाहिए। अशिक्षा और गरीबी, इसके दो मुख्य कारण हो रहे हैं। एक तो लोग शिक्षित नहीं हैं, तो शिक्षा इसमें बहुत मायने रखती है। दूसरा जो गरीबी है, क्योंकि जो लोग गरीबी रेखा से नीचे काम कर रहे हैं वो भी इस क्या एक मुख्य कारण के रूप में आ रहे हैं सामने। तो जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं, जो आशाएँ हैं, वो यदि इन इस क्लास को, जो हमारी एक गरीबी वाली जो वर्ग है या जो हमारा एक अशिक्षा वाला वर्ग है, शिक्षित नहीं है पूरी तरह से, उनको ये लोग जागरूक करके, अवेयरनेस ला करके इधर काम कर सकते हैं, दिशा में काम कर सकते हैं और देश को आगे विकसित बनाने में बड़ा काम कर सकते हैं।
हाँ, क्योंकि सर ज़्यादातर लोग यही सोचते हैं कि अगर जो गरीब लोग हैं, जितने ज़्यादा बच्चे होंगे उतने हमारे कमाई के लोग हमें मिल रहे हैं, लेकिन वो ये नहीं आ, सोच पाते हैं कि जितने ज़्यादा लोग हैं, जितने ज़्यादा बच्चे हैं तो उनको वो सुविधाएँ कहाँ से देंगे, पढ़ाने की है, खाने पीने की है, रहने सहने की है।
जी जी।
तो इसलिए जो हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं और जो आशा हैं, उनका दायित्व बन जाता है कि लोगों को शिक्षित करें कि कम बच्चे रखें, उनको अच्छी शिक्षा दें ताकि उनका रहन सहन अच्छा हो और वो एक अच्छे नागरिक बन के समाज के उन्नति के लिए कार्य कर सकें।
बिल्कुल, सुविधाएँ तभी मिलेंगी जबकि हमारे पास में जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, वो रिसोर्सेज जो है वो पूरी तरह से जनता तक पहुँच पाएँ।
हाँ जी। पहुँच।
और रिसोर्सेज हमारे पास कम है, जनसंख्या ज़्यादा है, तो निश्चित रूप से ये बड़ी एक समस्या ही होगी।
हम्म। हाँ तो सर एक बार नज़र डाल लेते हैं कि हमें इससे क्या-क्या सुविधाएँ होती हैं।
बिल्कुल। जी।
देश एवं प्रदेश की योजनाओं यथा शिक्षण संस्थाएँ खोलने, पेयजल एवं विद्युतीकरण कार्य आदि के निर्माण एवं क्रियान्वयन हेतु जन्म एवं मृत्यु के आंकड़ों का उपयोग किया जा सकता है। कहीं पे भी किसी क्षेत्र में हमें यदि शिक्षण संस्थान खोलने हैं या पेयजल हमें वहाँ पे कोई कार्य करना है या किसी जगह का विद्युतीकरण करना है, तो उसके हिसाब से वहाँ की जनसंख्या कितनी है, जन्म दर कितने लोग कितने पैदा हो रहे हैं या मृत्यु दर कितनी है वहाँ पर, तो इन सब का उपयोग बहुत अच्छे से किया जा सकता है। दूसरा, जन्म दर का उपयोग परिवार कल्याण कार्यक्रम की सफलता ज्ञात करने एवं मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर एवं मृत जन्म दर का उपयोग स्वास्थ्य एवं चिकित्सा सेवाओं के विस्तार हेतु किया जा सकता है। यदि हम किसी क्षेत्र में देखते हैं कि जन्म दर बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पर जो हम परिवार कल्याण कार्यक्रम चला रहे हैं, सरकार के द्वारा जो इतनी सुविधाएँ दी जा रही हैं, तो हम उसकी सफलता या को भी देख सकते हैं कि वहाँ कितना सफल हुआ है। अगर किसी की जो जन्म दर है क्षेत्र की बहुत ज़्यादा आ रही है, तो इसका अर्थ है कि लोगों तक वो सुविधाएँ नहीं पहुँच पा रही हैं कि जिसकी वजह से वहाँ की जन्म दर जो है ज़्यादा आ रही है।
जी।
या किसी क्षेत्र की मृत्यु दर बहुत अधिक है या शिशु मृत्यु दर बहुत ज़्यादा है, मृत जन्म दर ज़्यादा है, तो वहाँ पर हम देख सकते हैं कि स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाएँ जो हम दे रहे हैं उनकी क्या हालात हैं कि और हमें वहाँ पर क्या-क्या विस्तार करना है और हमें उनके लिए क्या-क्या प्रबंध और अधिक करना है ताकि उन सब में कमी आए।
बिल्कुल, एक एग्जाम्पल के रूप में हम कह सकते हैं कि किसी विशेष क्षेत्र में जब मृत्यु दर जो है शिशुओं की बढ़ती है तो सरकार को चिंता होती है, पता लगाया जाता है कि आखिर ऐसा क्या है। तो पता लगता है कई बार डिप्थीरिया, किसी तरह की कुकर खांसी या कोई विशेष रोग जो है वो क्षेत्र में फैल जाता है।
सर जैसे भी जैपनीज एंसेफलाइटिस की वजह से।
जी जी, इस तरह की बिल्कुल कई बार इस तरह की चीज़ें आती हैं सामने।
हम्म।
तो उस समय क्या होता है कि सरकार इमीडिएटली कोई ना कोई उसके लिए उपचार ढूंढती है और विशेष क्षेत्र का उससे उपचार करके उसको बीमारी को दूर किया जाता है।
हाँ जी सर। हम्म। टीकाकरण किया जाए या वहाँ पर हम्म, कोई
बिल्कुल बिल्कुल। तो वैक्सीनेशन की सुविधा या जो भी सरकार देती है उसके माध्यम से उसको ठीक किया जाता है।
हम्म।
जी।
हाँ जी। और सर मृत्यु के कारणों के आधार पर बीमारियों की प्रवृत्ति एवं क्षेत्र विशेष में किस बीमारी का अधिक प्रकोप है इसके बारे में जानकारी उपलब्ध होती है, जिसके आधार पर चिकित्सा सेवाएँ उपलब्ध कराई जा सकती हैं, जैसा कि अभी हम बात कर रहे थे। शिशु और मातृ मृत्यु की कम दरें चिकित्सा सुविधाओं, शिक्षा, जागरूकता तथा समृद्धि के स्तरों में वृद्धि की सूचक होती हैं। जैसे हम अगर देखते हैं कि किसी क्षेत्र में शिशु और मातृ मृत्यु में कमी आई है या वहाँ की दरें कम आ गई हैं, तो इसका एक ही कारण ये है या कि वहाँ के लोगों का शिक्षा स्तर बढ़ गया है, चिकित्सा सुविधाएँ पहुँचने लगी हैं।
शिक्षा स्तर बढ़ गया है, उनके पास में मूलभूत सुविधाएँ जो हैं वो पहुँचने लगी हैं और साथ में उनको जो स्वास्थ्य की सुविधाएँ हैं वो भी उनको ठीक बेहतर मिल रही हैं।
हम्म। हाँ जी।
इससे अनुमान लगाया जाता है कि वहाँ का जो क्षेत्र है वो खुशहाल है, वहाँ विकसित हो रहा है।
विकसित हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी सर। तो इसी संदर्भ में कि आपके लिए स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते आपके लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण है कि आप किसी भी क्षेत्र में जन्म दर, मृत्यु दर का पता लगाएँ, रिकॉर्ड अपने पास रखेंगे, ताकि आप जो संबंधित अधिकारी हैं उनको सूचित कर पाएँ कि यहाँ पर अगर उसी के आधार पर कोई भी सरकार जो है अपनी नीति तय करती है, उस क्षेत्र विशेष के लिए सुविधाएँ या घोषणा करती है नीतियों की कि हमें इस क्षेत्र में इतना विकास करना है, तो नहीं तो पता कैसे चलेगा सरकार को कि हमें कहाँ पे क्या विकास करना है।
रिकॉर्ड अपने पास रखेंगे। बिल्कुल।
तो इसलिए स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने के नाते आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इन सब चीज़ों का रिकॉर्ड अपने पास रखें और संबंधित अधिकारी को सूचित करें।
बिल्कुल, ये निश्चित रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण है और मैं ये बताना चाहूँगा कि जो हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं, ये ज़िम्मेदारी जो जनगणना की है मोस्ट प्रोबेबली प्राइमरी में जो टीचर्स हैं उनकी ड्यूटी लगा करके उसको पूरा कराया जाता है। वैसे तो ये हमारे देश में जितने भी स्वास्थ्य कर्मी, स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं, इनकी ड्यूटी होनी चाहिए। वैसे आशा वर्कर्स हैं या हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं, यदि ये सब लोग मिलकर के ये सारा काम करें तो मैं समझता हूँ उस क्षेत्र में स्वास्थ्य सुविधाएँ किस तरह की हैं, उन्नति कैसे हो सकती है, विकास कैसे हो सकता है, जन्म दर क्या है, मृत्यु दर क्या है, ये सारी जानकारी जो है आप लोग बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है सरकार के डाटा में देने में जो है संकलन करने में उनकी सहायता कर सकते हैं और एक बड़ा रिकॉर्ड देश के लिए रख सकते हैं। तो आप बहुत महत्वपूर्ण हैं, निश्चित रूप से आप अपनी जो महत्वपूर्णता है उसको बनाए रखिए और स्वास्थ्य के साथ लोगों को जागरूक रखिए, अपने आप को जागरूक रखिए और अपने जन समुदाय को स्वस्थ रखिए। जय हिंद, जय भारत। नमस्कार मैडम, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबका भी धन्यवाद।